हेलो एवरीवन, आज की वीडियो बहुत ही मोटिवेशनल होने वाली है। आप सभी को पता है कि नीट का final result declare हो चुका है और एक स्टूडेंट था soyeb aftab जिनने चैलेंज किया था कि उनके 720 में से 720 मार्क्स बन रहे हैं। तो वहाँ काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का कमेंट आया था कि हमें इनके रिज़ल्ट का इंतज़ार है कि इनके कितने मार्क्स बनते हैं, ठीक है। तो फाइनली आज आपका रिज़ल्ट आ चुका है और इस स्टूडेंट के 720 में से 720 मार्क्स ही आपके आए हैं, ठीक है। final answer की भी आ चुकी है, उसमें बोला जा रहा था कि स्टूडेंट्स ने चैलेंज किया है, चैलेंज किया है तो आंसर की में कुछ एक दो क्वेश्चंस की गड़बड़ मिलेगी जिसकी वजह से इसके मार्क कम हो सकते हैं या फिर इनकी कहानी झूठी है, इस टाइप के कमेंट्स आ रहे थे। लेकिन फाइनली आंसर की भी आ चुकी है। इनका जो कोड था उसके अंदर कोई भी मिस्टेक नहीं थी। इनके जो टोटल मार्क्स बने हैं 720 आउट ऑफ 720 बने हैं और ये उड़ीसा के रहने वाले हैं। इनने कोटा में कोचिंग ली है, तो इनका पूरा जो इंटरव्यू है वहाँ न्यूज़ चैनल वाले पहुँच गए इनके घर पे और उनका पूरा जो डेटा है, इनका पूरा इंटरव्यू इकट्ठा किया गया है और इंटरव्यू के अंदर इन्हें क्या-क्या बोला है, ये कितने टाइम पढ़ाई करते थे, इनके घर की कंडीशन कैसी है, वो सब दिया गया है। तो देखिए, उड़ीसा के रहने वाले soyeb aftab NEET 2020 के topper बने। NEET 2020 परीक्षा में सोएब ने हासिल किए शत प्रतिशत अंक, मतलब 720 में से 720 मार्क्स इनने हासिल किए हैं। मुश्किलों को लक्ष्य के सामने नहीं आने दिया। कोटा में की थी कोचिंग। कहाँ से कोचिंग की थी? कोटा से कोचिंग की थी। कहते हैं कि मेहनत का कोई दूसरा विकल्प नहीं होता है। जब आप किसी मकसद को हासिल करने के लिए पुरजोर कोशिश करते हैं और कामयाबी हासिल होती है तो खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता। NEET 2020 की का रिज़ल्ट घोषित हो चुका है और topper का ताज soyeb aftab के सिर चढ़ा है, ठीक है। तो topper कौन रहे हैं? soyeb aftab जी रहे हैं। तो नीट की परीक्षा में टॉप करते ही उन्होंने इतिहास रच दिया है, क्योंकि आज तक के इतिहास में इंडिया में नीट में कभी ऐसा नहीं हुआ कि full out of full marks आए, लेकिन soyeb aftab ने ये कर दिखाया कि उनके पूरे के पूरे मार्क्स आए हैं। अब यदि मैं इनके घर की कंडीशन की बात करूँ तो देखिए, पिता को हुआ था नुकसान, हौसले पर नहीं पड़ा असर। एक छात्र के रूप में सोएब बताते हैं कि वो अच्छे थे, लेकिन कामयाबी की इस मंजिल तक पहुँचने में उन्होंने काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ा है। जब वह आठवीं कक्षा में थे उस समय उनके पिता जो एक चाय व्यापारी थे, देखिए उनके पिता क्या थे, एक चाय व्यापारी थे, उनको ज़बरदस्त वित्तीय नुकसान हुआ था, फाइनेंशियल घाटा हुआ था और फाइनेंशियल नुकसान की वजह से उनके पिता ने पेशा बदला और ऐसे सूरत में सोएब को डर सताता था कि पता नहीं वो कोटा में कोचिंग की मदद ले सकते हैं। तो देखिए जो ये soyeb aftab जी है, ये बहुत ही गरीब फैमिली से बिलोंग करते थे। इनके जो पिता थे वो चाय का व्यापार करते थे।
अब देखिए, कोटा में इनने कोचिंग ली थी। सोएब बताते हैं कि उनके पिता ने निर्माण व्यवसाय में किस्मत आजमाई और वो कोटा में कोचिंग के लिए सक्षम हो पाए। ठीक है, निर्माण का काम किया है, कंस्ट्रक्शन का काम किया है उनने। उनकी माँ ने सपना, सपने को सच में बदलने के लिए मेरे और मेरी छोटी बहन के साथ मेरे साथ उड़ीसा से कोटा की ओर रुख किया। उनकी माँ कहाँ रहती थी? उनकी और उनकी बहन के साथ कोटा में रहती थी और यह निश्चित किया कि मैं अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर सकूँ। लेकिन यह शुरुआत कोई खास नहीं थी, क्योंकि कक्षा ग्यारह में मेरे अंक ठीक नहीं, मैं खुद को बेहतरीन नहीं मानता था, मैं अपनी पढ़ाई में बहुत घंटे नहीं लगा पा रहा था, लेकिन उन्होंने सुधार किया और वह छात्रवृत्ति स्कॉलरशिप प्राप्त करने में भी सक्षम थे। ठीक है, तो ये पढ़ाई में पहले इतने अच्छे नहीं थे, इलेवेंथ में इनके मार्क्स ज़्यादा अच्छे नहीं थे और ये और उनकी माँ यहाँ पर कोटा में कोचिंग के लिए आए थे। ठीक है, माँ साथ आए, साथ में आई थी। सेल्फ स्टडी को कितना टाइम दिया? देखिए, मैं सेल्फ स्टडी के तीन घंटे से खुश नहीं था और फैसला किया कि सेल्फ स्टडी के लिए छुट्टियों और रविवार को समर्पित करूंगा। उन दिनों मैंने तेरह से चौदह घंटे निर्बाध रूप से लगाए। ठीक है, कितने घंटे पढ़ते थे दिन में? तेरह से चौदह घंटे पढ़ते थे। मेरी कक्षा बारह बोर्ड के लिए मैंने केवल जनवरी के महीने में अध्ययन करना शुरू किया। ट्वेल्थ क्लास के लिए इनने ओनली एक मंथ ही जनवरी से पढ़ना शुरू किया था। नेक्स्ट है, सोएब ने अपनी सीबीएसई कक्षा ट्वेल्थ की बोर्ड की परीक्षा में शत प्रतिशत अंक हासिल किए। ट्वेल्थ में भी इनने अच्छे अंक हासिल किए हैं। अपने भविष्य की ओर देखते हुए सोएब ने कहा कि वह बहुत खुश है और अपनी सारी सफलता का श्रेय और अपनी सारी सफलता का श्रेय अपनी माँ को देते हैं, जो उनके साथ खड़ी रही और बिना शर्त उनका समर्थन किया। वो कहते हैं कि एम्स दिल्ली में दाखिला उनका सपना था। तो फ्रेंड्स, ये उनका इंटरव्यू रहा है। ठीक है, तो ये जो न्यूज़ थी ये बिल्कुल सही न्यूज़ थी, इसमें कोई भी गड़बड़ नहीं थी। तो ये topper रहे हैं soyebaftab जी, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस soyebaftab. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you friends.